Apex Legends Mobile का Global Launch होने वाला है इसी महीने लेकिन उससे पहले एक जरूरी सूचना अगर आपके फोन के अंदर आपने Apex Legends Mobile का Soft Launch इंस्टॉल करके रखा है उसको तुरंथ अभी के अभी डिलीट कर दो सबसे पहली बात तो ये Global Launch के टाइम में ये उमीद मत रखना कि भाई हमारे Play Store में तो अपडेट आ जाएगा उसको हम अपडेट कर लेंगे और Apex का Global Launch इंजॉय करेंगे ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि Apex का जो Global Build है वो Completely Different Build है और ये वाला जो Build आपके फोन के अंदर अभी है ये Soft Launch वाला Build है तुरंत अभी के अभी जाओ गेम को Uninstall करो उसके बाद Play Store के App Info के अंदर जाके Clear Cache and Clear Data कर दो फिर फटाफट से कर लो गेम को Pre-Register और मेरे भाईो फॉर सेफटी डीजेंस आप लोग एक काम कीजिए Apex Legends Mobile का जो Official Page है वहाँ पे जाकर एक और बार Pre-Register कर दीजिए वीडियो को End करने से पहले एक और चीज़ में Clear कर दू ऐसा सुनने को आ रहा है कि Apex Legends Mobile का जो Season 1 है उसके अंदर हमें Fade नाम का एक Legend देखने को मिलेगा Not just only that ऐसा भी सुनने को आ रहा है कि Apex Legends Mobile का जो Global Launch है वो 17 तारिक को होने वाला है तो गाइस मैं तो पूरा एक दम तयार हूँ Global Launch के लिए क्या आप लोग तयार हो नीचे Comment section में ज़रूर लिखना मिलते हैं आपको Next वीडियो पे तब तक के लिए Bye Have a Good Day and Take Care